अगर आपके भी mobile में बार बार ads आ जाते हैं mobile चलाते समय तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। दोस्तों अगर आप जो है बहुत परेशान हो चुके हो, आपके mobile में फुल स्क्रीन ads आ रहे हैं, आपके पास चाहे कोई सा भी mobile हो, सैमसंग का, रेडमी का, वीवो, ओप्पो, पोको, रियलमी, नार्जो, कोई सा भी फ़ोन हो जिसमें आपको जो ये प्रॉब्लम आती है, आप कोई भी ऐप को यूज़ करते हो या फिर आप जब भी आप mobile चलाते हो तो पूरा यहाँ पे ads आ जाता है आपके mobile में। आप जैसे इसको स्किप करते हो फिर इसे बार बार आ जाता है। तो कई हमको गंदे ads भी देखने को मिलते हैं, कई कई तरह के हमें जहाँ पे यहाँ पे ads देखने को मिल जाते हैं। आप इससे परेशान हो चुके हो तो इसको कैसे बंद करना है, कैसे इसको जो है आप जो है हमेशा के लिए ये जो है प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो, बार बार ads आना बंद, तो बिल्कुल सही वीडियो पर आपने क्लिक किया है। सबसे पहले आपको जो है क्या करना होगा, जैसे यहाँ पे मैं बताऊँगा वैसे आपको स्टेप फॉलो कर लेना है। सबसे पहले आपको अपना गूगल को ओपन करना है। गूगल ओपन करते ही यहाँ पर आपको मिलेगा इस तरीके से राइट साइड कॉर्नर में प्रोफाइल का ऑप्शन, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। आप देखो यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद सबसे नीचे आपको मिलेगा यहाँ पे एक सेटिंग का ऑप्शन, यहाँ पे देख सकते हो। आपको सिंपली यहाँ पे सेटिंग्स के ऑप्शन पर क्लिक करना है एंड देखो यहाँ पर आप जो है ये सेटिंग्स के ऑप्शन में पहुँच जाओगे। उसके बाद आप सभी को क्या करना होगा, यहाँ पे देखो आपको मिलेगा प्राइवेसी एंड सेफ्टी का ऑप्शन सबसे ऊपर। आपको क्या करना होगा, इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। आप देखो यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद सबसे यहाँ पे जो है सेकंड नंबर पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जो कि यहाँ पे ads पर्सनलाइजेशन, आपको इस ऑप्शन पर क्लिक करना है। अब देखो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद इस तरीके से ये आपका ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे ऊपर ही आपको देखने को मिलेगा अब पर्सनलाइज्ड ads. यहाँ पर आपको क्या करना होगा, सिंपली आपको यहाँ पे ये ऑप्शन ऑन रहेगा, सबसे ऊपर ही रहेगा, ये जो पर्सनलाइज्ड ads रहेगा ना ये सबसे ऊपर रहेगा। सबसे पहले आपको इसको यहाँ पर क्लिक करके आपको यहाँ से इसको टर्न ऑफ कर देना है, जो कि यहाँ पे ये ऑप्शन है। यहाँ पे देखो इसको यहाँ से आपको टर्न ऑफ करना होगा। इसको यहाँ से टर्न ऑफ करने के बाद यहाँ पर इसको गॉट it कर लेना है। उसके बाद यहाँ से आपको बैक करना है, फिर से थोड़ा सा बैक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पर ही आपको जो है एक और सेटिंग कर लेना है, जो कि यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ, ध्यान से कर लो, जिससे आपके यहाँ पे ads आना हमेशा के लिए बंद हो जाएंगे। उसके लिए आपको क्या करना होगा, यहाँ पे देखो आपको जो है यहाँ पे एक सेटिंग्स देखने को मिलेगा। यहाँ से फिर से आपको थोड़ा बैक करने के बाद आपको यहाँ पर जो है इस प्रोफाइल के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद फिर से ये सेटिंग के ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। उसके बाद देखो यहाँ पर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा जो कि यहाँ पे इस तरीके से रहेगा। मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। अदर सेटिंग्स का यहाँ पे <clears throat> इसी के यहाँ पे एक ऑप्शन रहता है यहाँ पे, जो कि ये प्राइवेसी, इसी पे आपको फिर वापस से चले जाना है। एंड फिर से यहाँ पे जाने के बाद आपको क्या करना होगा, यहाँ पर आपको ये जो सर्च पर्सनलाइजेशन है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। ठीक है, अभी यहाँ पर आपको क्लिक करने के बाद देखो यहाँ पर जो है ना आपको ये ऑप्शन मिलेगा इस तरीके से। अभी यहाँ पे जो भी आप सर्च करते हो ना उसी के आपको जो है मुताबिक ads आ जाते हैं। मान लो अगर आपने mobile के बारे में आपने सर्च किया तो mobile का आपको ads आ जाता है। तो ये आपको ये सेटिंग सबसे पहले उसको ऑफ कर लेना है। अब इसको ऑफ करने के बाद यहाँ से आपको पूरा बैक करना है और बैक करने के बाद अगर आपको यहाँ पे ये जो सेटिंग करने के बाद आपको फिर उसके बाद आपको mobile की सेटिंग्स में आ जाना है, उसके बाद आपको ऐप्स के ऑप्शन में चले जाना है। एंड देखो यहाँ पर आपको सी ऑल का एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर आपको देखना होगा कोई भी एक ऐसा एप्लीकेशन डाउनलोड है आपके mobile में जो आपका काम का नहीं है तो उसको सबसे पहले डिलीट कर लेना है। यहाँ पे देखो आपकी mobile में जो है कुछ ऐसा भी एप्लीकेशन हो सकता है जिसका लोगो ही ना हो या फिर जिसका नाम ही ना हो। आपको mobile को डार्क मोड करके भी देख लेना है, कहीं आपको वो एप्लीकेशन तो नहीं देखने को मिल रहा है। अगर देखने को मिल जाएगा तो आपको उसको सबसे पहले डिलीट करना है जिससे आपके mobile में वायरस ads आ रहे हैं। इस तरीके से आपको ये जो है तीन सेटिंग सबसे पहले कर लेना है। उसके बाद आपके mobile में जो बार बार ads आते हैं वो आना बंद हो जाएंगे, मेरी गारंटी है आपको। ये सेटिंग करने के बाद एक बार से अपने mobile को जो है mobile को जो है रीस्टार्ट कर लेना, फिर देखो आपके mobile में कोई भी ads नहीं आएंगे। तो वीडियो हेल्पफुल लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाय the way अगर आपको ये सारी सेटिंग करने के बाद फिर से आपको ads आ जाते हैं तो मैं आपको एक ही ऑप्शन बता देता हूँ, आप अपने mobile को फॉर्मेट या फिर फैक्ट्री रीसेट कर लेना। Thanks watching the video.